भारतीय किसान परिषद के माननीय नेता गुणों ने सम्मानित किया, मेरा मनोबल को बढ़ाया। मैं आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करते हुए
तीनों सीटें सहित पूरे प्रदेश की हम सभी सीटें जीतेंगे।
यहाँ किसान नब्बे चौरानवे दिन से आंदोलन कर रहे हैं, अगर आपकी सरकार बनती है तो इन किसानों के लिए आप क्या करेंगे?
निश्चित रूप से इन किसानों की जो मांग है वो मांग हम समाजवादी पार्टी की सरकार आने पर पूरी करेंगे।
क्या अखिलेश यादव भी इस धरने को समर्थन देने कभी आएंगे?
मैं उन मैं उन तक ये बात पहुंचाऊंगा और मैं समाजवादी पार्टी के प्रदेश का अध्यक्ष हूं और अपने जिले के नेताओं के परामर्श से मैं इसमें समर्थन देने आया हूं।
संघर्षशील योद्धाओं ने सदैव सराहनीय काम किया, जिससे इस देश का सामाजिक ताना बाना ठीक हुआ। लेकिन आज दुर्भाग्य है, इतने दिनों से इतनी माताएं बहनें अपने आवासों के बारे में, अपनी भूमि के बारे में, अपनी परेशानी को लेकर नब्बे दिन से ऊपर यहां तक धरने में बैठे हुए हैं और अधिकारी उसको हल नहीं कर पाए, ये भी बहुत दुर्भाग्य है। जिस तरीके की हुकूमत केंद्र और राज्य में चल रही है, पूरे देश और प्रदेश के किसान आज परेशान हैं। जैसा अभी यहां पर सुखबीर खलीफा साहब ने कहा कि किसानों के सामने बहुत बड़ा अंधेरा है। चाहूंगा और मैं कोशिश करूंगा कि अगर दिसंबर में उत्तर प्रदेश की विधानसभा चलेगी, विधानसभा अगर बुलाई गई चुनाव के पहले, तो आपकी इन समस्याओं को मैं दोनों विधानसभा सदनों में रखूं रखूंगा। नेता विरोधी दल माननीय राम गोविंद चौधरी जी और विधान परिषद के नेता विरोधी दल अहमद हसन जी, मैं संगठन का प्रदेश अध्यक्ष हूं। इन बातों को जैसा भी परसों मुझे मालूम हुआ कि विधानसभा चलने जा रही है, अगर विधानसभा की बैठक कि आप संघर्ष में आप अन्याय शोषण उत्पीड़न के खिलाफ आप जेल गए हैं, इसलिए आप भी बधाई के पात्र हैं। मुझे यहाँ पर भारतीय किसान परिषद के माननीय नेता गुणों ने सम्मानित किया, मेरा मनोबल को बढ़ाया। मैं आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करते हुए, आप सभी का अभिनंदन करते हुए, वंदन करते हुए, शुभकामनाएं देते हुए आपसे विदा लेता हूं, क्योंकि मेरा गाजियाबाद में पहले से कार्यक्रम था, लेकिन कल मैं आया, जैसे ही मेरी पार्टी के नेताओं ने मुझे बताया, मैंने कहा मैं कल जरूर धरना स्थल पर चलूंगा और अपनी उनकी बात को सुनकर अपने नेता और विधानसभा।